chirag paswan का जो यात्रा हुआ इतना इम्पैक्टफुल रहा Kudhni में, जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वहाँ के जो जो लोकल पत्रकार हैं उनसे मेरी बात हुई तो उनका यही कहना है कि chirag paswan का इन्फ्लुएंस वहाँ के पूरे दलित समाज पे है। ताड़ी किसी जाति का, खासकर पासी जाति का जो पारंपरिक व्यवसाय, chirag paswan ने उस मुद्दे को उठाया और उठाया ही नहीं, यहाँ तक उन्होंने कह दिया कि पासवान और पासी एक ही जाति है बिहार में।
धंधा।
अब 50% वोट भी BJP को दलित का मिल गया, मतलब तीस हजार के आसपास आसपास अगर वोट BJP को दलितों का मिल रहा है, ज्यादा ही मिलने का चांस है, तो BJP के लिए फिर जो बी फैक्टर है वहां पर Kudhni में, भूमिहार फैक्टर, वो कंपनसेट हो जाएगा।
जी।
इसमें कहीं दो राय नहीं है कि nilabh kumar के साथ चालीस हजार भूमिहार है अगर, तो पंद्रह से बीस हजार भूमिहार जाएगा, इसमें कहीं दो राय नहीं है।
जी।
तो सहनी समाज भी इस बात से बहुत अब गुस्से में है कि आखिरकार आप किस बात का कहते हैं कि हम सन ऑफ मल्लाह हैं, मल्लाहों के बेटा हैं, हम नदी और पोखरा और मछली का राजनीति करते हैं बिहार में, आप तो टिकट दे दिए एक भूमिहार को। एक ही चैलेंज है कि लवकुश समीकरण जो है, कुर्मी और कुशवाहा, मतलब कोयरी, कोयरी और कुर, कुर्मी का जो कॉम्बिनेशन है, वो वोट अगर साठ पैंसठ हजार के आसपास है, वो अगर एक मुश्त जेडीयू को चला गया तब BJP के लिए ये चुनाव जो है वो भारी पड़ जाएगा। तो बाईस हजार मुस्लिम मतदाता है Kudhni के, वो एक मुश्त, आप मानकर चलिए हम एक मुश्त बोल रहे हैं, एक मुश्त वो वोट करेंगे किसको? गुलाम मुर्तजा, जो कि AIMIM के प्रत्याशी हैं।
जी।
बिहार का मुसलमान अब विकल्प खोज रहा है, राजद में अब वो पकड़ नहीं रहा जो पहले हुआ करता था, और अब AIMIM वो जगह लेगा और बहुत जल्द लेगा और लेना शुरू भी कर दिया।
हम्म। जी। मुजफ्फरपुर के Kudhni में कल चुनाव होना है, मतदान में चंद घंटे बचे हैं। ऐसे में Kudhni में क्या होगा, जातीय समीकरण क्या कुछ कह रहा है, किसकी जीत होगी, इसी पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ उदीप्त आर्यन है, हम बात करेंगे Kudhni में अब क्या होगा। चुनावी प्रचार भी थम गया, chirag paswan भी आ गए, रवि किशन भी गए हुए थे, बड़ा खेला होने की चेतावनी मिल रही है, क्या लग रहा है?
देखिए, इस बार Kudhni विधानसभा का जो चुनाव परिणाम है ना, वो शराब और शराबबंदी की असफलता तय करेगा।
जी।
एकदम पक्के तौर पे बता रहे हैं कि विधानसभा का जो चुनाव है Kudhni का, उसमें शराबबंदी का कितना असर पड़ा है समाज पर और कितना सरकार का छीछा लेदर हुआ है शराबबंदी के चलते, वो बहुत मायने रखने वाला है।
हम्म। हम्म।
इसलिए ये बात हम कह रहे हैं कि वहां के जो कुल तीन सवा तीन लाख ग्यारह हजार सात सौ अट्ठाईस मतदाताओं की कुल संख्या है, जो रिपोर्ट्स बता रहे हैं, न भारत टाइम्स के आंकड़े हैं ये, तीन लाख ग्यारह हजार सात सौ अट्ठाईस वोटर हैं, उनमें आप मान कर चलिए कि उन्नीस प्रतिशत, मतलब करीब करीब साठ हजार के आसपास जो वोटर्स हैं वो दलित समाज से आते हैं।
जी। हम्म। जी। जी।
साठ हजार कौन कौन से वोटर हैं दलित समाज के? पासवान हैं, पासी हैं, डोम है, चमार हैं, जो उनकी जाति है, यही लोग होंगे।
हम्म। जी। हम्म। जी।
chirag paswan का जो यात्रा हुआ इतना इम्पैक्टफुल रहा Kudhni में, जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वहाँ के जो, जो लोकल पत्रकार हैं उनसे मेरी बात हुई तो उनका यही कहना है कि chirag paswan का इन्फ्लुएंस वहाँ के पूरे दलित समाज पे है। कारण समझ लीजिए, बिहार में ताड़ी पर रोक है, ताड़ी किसी जाति का, खासकर पासी जाति का जो पारंपरिक व्यवसाय है।
धंधा है। जी।
कितनी पीढ़ियां उनका यही व्यवसाय करके अपना भरण पोषण किया है वो लोग, मतलब उनके जीविका का जो मुख्य स्रोत है, जो मेन सोर्स ऑफ इनकम है उनके लाइवलीहुड का, वो ताड़ी का ही धंधा रहा है।
जी।
और उस पर अचानक से रोक लगा देना।
जी। हम्म।
पटना की सड़कें आपको आप ही कवर किए थे, डाकबंगला चौराहा कितना, डाकबंगला चौराहा से गांधी मैदान पूरा ब्लॉक था।
जी।
chirag paswan ने उस मुद्दे को उठाया और उठाया ही नहीं, यहां तक उन्होंने कह दिया कि पासवान और पासी एक ही जाति है बिहार में, यूपी में दोनों को एक ही माना जाता है।
हम्म। जी। हम्म।
यूपी के जो पासी होते हैं वो पासवान टाइटल लगाते हैं।
हम्म।
chirag paswan ने कहा ये बात।
जी।
और उससे भी बड़ी बात आप समझिए, कल अचानक, क्या इसकी जानकारी हम लोगों को भी नहीं थी, रमई राम की बेटी जो है डॉक्टर गीता देवी, वो BJP ज्वाइन कर लेती है।
जी।
रवि किशन के साथ मंच साझा किया उन्होंने, chirag paswan के साथ मंच साझा किया। जो प्रेस वार्ता हुआ उसमें उन्होंने कहा भी कि महागठबंधन के प्रत्याशी को हराई है।
जी।
उन्होंने कहा भी कि तेजस्वी यादव ने मेरे पिता रमई राम को धोखा दिया है बोझा उपचुनाव के समय।
जी।
तो ये सारे फैक्टर्स जो है वो मिलाकर आप मानकर चलिए कि अगर 50% वोट भी BJP को दलित का मिल गया, मतलब 30,000 के आसपास आसपास अगर वोट BJP को दलितों का मिल रहा है, ज्यादा ही मिलने का चांस है, तो BJP के लिए फिर जो बी फैक्टर है वहां पर कुढ़नी में, भूमिहार फैक्टर, वो कंपनसेट हो जाएगा।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
जाति समीकरण की बात कर लीजिए, सबसे अधिक आबादी वहां किसकी है तो कोयरी जाति की।
जी।
जिस जाति से आते हैं जेडीयू के प्रत्याशी मनोज सिंह कुशवाहा, उतना ही संख्या करीब करीब भूमिहारों की है, मतलब 40,000 के आसपास कोयरी और भूमिहार है वहां पे, चालीस चालीस हजार।
जी।
इसके बाद आप बात कीजिए आप यादवों की, तो करीब 25,000 के आसपास है।
हम्म।
मुसलमानों 22,000 के आसपास है जो मुस्लिम समाज के लोग हैं।
जी।
23,000 के आसपास वहाँ कुर्मी जाति के लोग हैं।
जी।
सहनी वोटर की आप बात कीजिए, जो मल्लाह होते हैं, केवट बिंद जिन्हें कहते हैं, मछुआरा समाज, उनकी आबादी भी करीब वहाँ पर बाईस तेईस हज़ार के आसपास है, 25,000 के आसपास आप मान लीजिए।
जी। हम्म।
तो कितना भी वोट छटकेगा, क्योंकि ट्रेडिशनली सहनी समाज जो है, मल्लाह समाज जो है, वो भी BJP का ही वोटर रहा है। और चूंकि mukesh sahani ने प्रत्याशी खड़ा कर दिया है भूमिहार को, nilabh kumar को, साधु शरण शाही के पोते को, तो सहनी समाज भी इस बात से बहुत अब गुस्से में है कि आखिरकार आप किस बात का कहते हैं कि हम सन ऑफ मल्लाह हैं, मल्लाहों के बेटा हैं, हम नदी और पोखरा और मछली का राजनीति करते हैं बिहार में, आप तो टिकट दे दिए एक भूमिहार को।
जी। हम्म। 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 जी।
ये सवाल उठा रहा है सहनी समाज वहां का।
हम्म।
मनोज सिंह कुशवाहा के साथ अगर फैक्टर ले लीजिए तो उनकी जाति की आबादी वहां सबसे अधिक है, लेकिन मोकामा में लवकुश समीकरण टूटा।
जी। जी।
मोकामा चुनाव आप ही कवर कर रहे थे, लगातार वहां पर थे।
हम्म।
आप बताइए बिहार वहां टूटा था कि नहीं लवकुश समीकरण?
बिल्कुल बिल्कुल।
टूटा था वहां पर।
हम्म।
तो अगर BJP सिर्फ, BJP के पास सिर्फ एक ही चैलेंज है अब, उन्हें चालीस पैंतालीस हजार, पैंतालीस हजार के आसपास वहां पे कुल सवर्ण मतदाता है कुढ़नी में, भूमिहार और राजपूत को जोड़ लीजिए तो, और ब्राह्मण को जोड़ लीजिए तो, अगर वो वोट में से कुछ वोट छटकता है तो उसको कॉम्पनसेट करेगा दलित से।
हम्म।
एक ही चैलेंज है कि लवकुश समीकरण जो है, कुर्मी और कुशवाहा, मतलब कोयरी, कोयरी और कुर-, कुर्मी का जो कॉम्बिनेशन है, वो वोट अगर साठ पैंसठ हजार के आसपास है, वो अगर एक मुश्त जेडीयू को चला गया तब BJP के लिए ये चुनाव जो है वो भारी पड़ जाएगा।
जी। हम्म।
अगर नहीं गया और वोट टूटता है और वो वोट टूटकर अगर BJP के पास 25% भी आ जाता है, मतलब 12 से पंद्रह हजार अगर कोयरी और कुर्मी वोट BJP को कर रहा है Kudhni में, तो फिर Kudhni में नीतीश कुमार के प्रत्याशी मनोज सिंह कुशवाहा के लिए जीतना बहुत मुश्किल हो जाएगा, बहुत मुश्किल हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो chirag paswan एक बहुत रेलेवेंट फैक्टर बन गए और एक ही बार गए हैं तब इतने बड़ा फैक्टर बन गए हैं।
जी। हम्म।
तो chirag paswan को अब खासकर देखिए, बिहार का दलित समाज लगातार जीतन राम मांझी खाली कमरे में बैठकर बयान देते हैं, बिहार में कहीं कोई घटना घटता है तो वो पहुंचते नहीं है।
हम्म।
और किसी दलित, आप राजद के सुचंद्र राम का बात कर लीजिए, वो तो अब सीन से ही गायब हो गए हैं।
हम्म।
तो आखिरकार बिहार का दलित समाज किसको नेता माने?
जी।
और रामविलास पासवान शुरू से उनके नेता रहे हैं, सिर्फ वो दुसाधों के नेता नहीं रहे हैं, पूरे दलित समाज के नेता रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हालांकि ज्यादा उनका जो एक्सेप्टेबिलिटी है वो दलित, वो दुसाध समाज में है, पासवान जाति में है।
जी। हम्म। जी।
तो अब chirag paswan वही काम कर रहे हैं जो उनके पिता रामविलास पासवान कर रहे थे। और तीन लाख ग्यारह हजार सात सौ अट्ठाईस वोट जो है, कुल वोटर जो है Kudhni में, उनका 19% मतलब करीब करीब अंठावन से साठ हजार अगर दलित हैं तो उसमें से 60 से 70% दलित जो है वो BJP की तरफ इस बार टर्न होंगे, ये पक्की तौर पर मान लीजिए।
जी। हम्म। mukesh sahani भी लगातार घूम रहे हैं, आपने उनकी बात कही, nilabh kumar की भी बात कही, तो mukesh sahani क्या खेला बिगाड़ेंगे इस बार? क्योंकि वो लगातार कहते हैं ना जीतेंगे ना जीतने देंगे, क्या होगा उसके लिए?
देखिए, भूमिहार का वोट वो काट लेंगे, इसमें कहीं दो राय नहीं है कि nilabh kumar के साथ चालीस हजार भूमिहार है अगर, तो पंद्रह से बीस हजार भूमिहार जाएगा, इसमें कहीं दो राय नहीं है कि nilabh kumar को भूमिहार का वोट वहां मिलेगा पचास प्रतिशत के आसपास।
हम्म। जी।
लेकिन जो पच्चीस हजार सहनी वोटर हैं Kudhni में, उनका भी पचास प्रतिशत वोट BJP को मिलेगा।
हम्म। जी।
वो पूरा जो एक मुफ्त वोट गिरता mukesh sahani के प्रत्याशी को अगर मल्लाह समाज से होता, वो वोट अब कन्वर्ट हो जाएगा।
हम्म।
इसके अलावा एक और बात का चर्चा में भूल गया जिक्र, करीब करीब वहां तीस हजार के आसपास Kudhni विधानसभा में वैसे वोटर हैं।
जी। बंगाल।
केदार गुप्ता जो BJP के प्रत्याशी हैं, उनके जाति का वोट वहां पे तीस हजार है और इस बार वहां पर कोई मोहन गुप्ता गोपालगंज से नहीं खड़ा हुआ है कि वैसे वोट में सेंधमारी करेगा, वो तीस हजार एक मुश्त BJP को गिरेगा।
हम्म। हम्म। जी।
तो फिलहाल जो माहौल है वो बहुत बिगड़ते हुए नहीं दिख रहा है। mukesh sahani फैक्टर बने, भूमिहारों का वोट काटेंगे भी, ये भी बात ही पक्की है, लेकिन उनके जो ट्रेडिशनल वोटर हैं वो BJP को वोट करके उसको कंपनसेट कर देंगे।
हम्म। मुस्लिम मतदाता की संख्या बाईस हजार के करीब है, तो मुस्लिम मतदाता किसके साथ जा रहे हैं? क्योंकि एमवाई समीकरण की बात होती है और महागठबंधन की सरकार बनने के बाद पहली दफा नीतीश कुमार के साथ तेजस्वी यादव गए हैं, तो क्या ये इमोशनल कार्ड लालू को लेकर भी ये सब भी असर पड़ेगा?
बिल्कुल देखिए, हिना साहब के साथ जो प्रकरण हुआ अभी सात दिन पहले, एक सप्ताह पहले, हिना साहब के प्रकरण होने के पहले उनको राष्ट्र कार्यकारिणी की सूची से बाहर किया गया, राजद के संसदीय बोर्ड से उनको बाहर किया गया, और इसके पीछे जो कारण बताया गया वो कारण नीतीश कुमार है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो जो बाईस हजार मुस्लिम मतदाता हैं Kudhni के, वो एक मुश्त, अब मानकर चलिए हम एक मुश्त बोल रहे हैं, एक मुश्त वो वोट करेंगे किसको?
हम्म।
गुलाम मुर्तजा मुर्तजा जो कि AIMIM के प्रत्याशी हैं।
जी।
बिहार का मुसलमान अब ऑल्टरनेटिव खोज रहा है, बिहार का मुसलमान अब विकल्प खोज रहा है।
जी। हम्म।
राजद में अब वो पकड़ नहीं रहा जो पहले हुआ करता था, और अब AIMIM वो जगह लेगा और बहुत जल्द लेगा और लेना शुरू भी कर दिया है।
जी। चलिए, दलित वोटर जो है बड़ा फैसला करेंगे। 19% उनकी भूमिका जो है Kudhni उपचुनाव में है। तीन लाख ग्यारह हजार सात सौ अट्ठाईस मतदाता हैं और तमाम जो आंकड़े हैं जातीय समीकरण की, इसकी चर्चा खूब हो रही है। ये चर्चा हम ही नहीं कर रहे हैं, सभी राजनीतिक दलों के द्वारा मतदान से पहले ये गठजोड़ हो रही है और आज की रात बहुत मुश्किल होने वाला है उनके लिए जो मैदान में खड़े हैं, सभी राजनीतिक दलों के लिए भी, क्योंकि जनता जो है विचार करके इस बार Kudhni में मतदान करने जा रही है। Kudhni के इतिहास को जाना जाए तो मनोज कुशवाहा जो विधायक रहे हैं, मंत्री भी बने हैं, दूसरी तरफ केदार प्रसाद गुप्ता है, पिछली बार भी विधायक रहे थे, हालांकि जीत दूस-, दूसरी बार वो जीत नहीं पाए थे। तो अब अनिल सहनी की सदस्यता के बाद जब वहां उपचुनाव हो रहा है तो जदयू के प्रत्याशी का जो दौर है वो लगा हुआ है। दूसरी तरफ देखा जाए तो तमाम जो BJP के नेता हैं, chirag paswan लगातार चुनावी प्रचार प्रसार करते दिखे उनके नेता, क्या कुछ होगा वो भी नजर हम आपको बताएंगे। लेकिन जो आंकड़ा है, जो जमीनी हकीकत है, हमने आपको बताया। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। आपको लग रहा है कमेंट में लिखकर बता सकते हैं कि Kudhni कौन जीत रहा है, तो आप लिखें। बहुत बहुत धन्यवाद।